दीपावली को लेकर के बड़ा भारी भ्रम बना हुआ है कि इकतीस अक्टूबर की दीपावली करें या एक नवंबर की। तो प्यारे भक्तजनों ध्यान दें, इकतीस अक्टूबर को शाम को चार बजे अमावस्या का आगमन हुआ है, जबकि पूरे दिन अमावस्या नहीं थी। एक तारीख को पूरे दिन अमावस्या है, शाम को छः बजकर के सत्रह मिनट तक अमावस्या है और सूर्य अस्त पाँच पैंतीस पर होता है। प्यारे भक्तजनों, शास्त्र कहता है उदयाकालीन तिथि ही देव पूजन के लिए सर्वमान्य मानी गई है। धर्म सिंधु में ऐसा वर्णन आता है, उदयाकालीन तिथि ही देव कार्यों के लिए सर्वदा मानी जाती है। शास्त्र कहता है या तिथिया समनु प्राप्य उदयायाति भास्करा सा तिथि सकला ज्ञेया स्नानं दान व्रतादिषु। शास्त्र में ऐसा वर्णन आता है, उदयाकालीन तिथि ही व्यापार वृद्धि के लिए, घर में सुख शांति के लिए पूजन योग्य मानी गई है। प्यारे भक्तजनों ध्यान दें, एक तारीख को उदयाकालीन तिथि, मध्यकालीन तिथि एवं प्रदोषकालीन तिथि भी एक तारीख को है। देश के प्रसिद्ध पंचांगकारों का ऐसा मत है कि एक तारीख को ही शास्त्रोचित विधि से दीपमालिका पूजन करना शुभ माना गया है। देश के प्रसिद्ध पंचांग दिवाकर में स्पष्ट लिखा हुआ है कि अगर हम उदयाकालीन तिथि, मध्यकालीन तिथि और सायंकाल के समय अगर एक घड़ी भी तिथि हो तो उसी में पूजन करना चाहिए, क्योंकि शास्त्र में प्रदोष समय लक्ष्मी पूजित्वा तथा क्रमात् कहते हैं, प्रदोष समय में एक पल भी अगर हो तो उसमें अगर पूजा की जाए तो लक्ष्मी पूर्ण आशीर्वाद देती है। फिर दीप वृक्षासु दातव्या सत्या देव गृहेषु चा कहते हैं उदयाकालीन तिथि, मध्यकालीन तिथि और प्रदोषकालीन तिथि अगर तीनों योग मिल रहे हों उस समय अगर पूजा की जाए तो हमारे घर में देवताओं के साथ साथ माता लक्ष्मी की अमृतमयी, करुणामयी, दयामयी कृपा खूब प्राप्त होती है और हमारी पूजा और व्यापार खूब फलीभूत होता है। प्यारे भक्तजनों, दुविधा में ना पड़ें और धर्मशास्त्रोक्त विधि के द्वारा जो बताया गया है उसके अनुसार एक तारीख को ही दीपावली पूजन करें। प्रेम से बोलें जय जय श्री सीताराम।